यह लायू सेटलाइट जो की एक पूर्वन निर्धारित लक्ष था उसे लो आर्बिट एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है सिर्फ तीन मिनिट में सभलता पुर्वत यह आप्रेशन पुरा किया गया है मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन आप्रेशन था जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी ख्षमता की आवशक्ता थी वैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिये गये हैं हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात है कि हम पराकरम भारत मेही विक्सीत एंटी सेटलाइट एस सैट मिसाइल द्वारा सिद्ध किया गया है सर्व प्रथम में मिशन सक्ति से जुड़े सभी डियारेडियों वैज्ञानी को अनुसंधान करता हूँ तता अन्यस समंदित कर्मियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है हमें हमारे वैज्ञानी को पर गर्व है अंत्रीक्ष आज हमारे जीवन सैली का एक महत्वपुन हिस्सा बन गया है आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द है जो अलग-अलग शेत्रों के विकास में अपना बहु मुल्य योगदान दे रहे हैं जैसे क्रशी, रक्षा, सुरक्षा, आपदा प्रबंदन, डिजास्टर मेनेजमेंट, संचार, कॉम्मिनिकेशन, एंटर्टेन्मेंट, टीवी, मौसम की जानकारिया, नेविकेशन, शिक्षा के खेत्र में, मेडिकल के खेत्र मे हैं, ऐसे अनेच छेत्र हैं, हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है, चाहे वो किसान हो, मच्वारे हो, विद्यारती हो, सुरक्षा भल हो, दूसरी और, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जहाज हो, पानी के जहाज हो, या परिचानन की कोई भी बात हो, इन सभी जगह उपग्रहों का उपयोग किया जा रहा है, विश्व में स्पेस और सेटलाइट का महत्व, बढ़ते ही जाने वाला है, शायद जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा, ऐसी स्थिति में, इन सभी उपकरणों की सुरक्षा, पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर्ण है आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुष्णी से और भारत की विकास यात्रा की दुरुष्णी से देश को एक नई मजबूती देगा मैं आज विश्व सबुदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है यह तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इस से इस नीती में कोई बढ़लाव नहीं आया है आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंत्रराश्य कानून अथवा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है हम आधूनिक तक्णिक का उपयोग बेश के 130 करोण नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहोल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहोल बनाना प्यारे देश्वासियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मून उदेश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनीकी प्रगती है आज का यह मिशन आज का यह मिशन शक्ति इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट समर्द्य राष्ट और शान्ति प्रिया राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़ें और अपने आपको भविशकी चुनोतियों के लिए तैयार करें हमें बविशकी चुनोतियों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मत बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्रिक को अपनाना ही होगा सभी भारतमासी बविशकी चुनोतियों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्षा है मुझे अपने लोगों की करमड़ता प्रतिवध्यता समर्पाण और योगता पर पूर्ण विश्वास है हमनी संदे एक जूट होकर एक शक्तिशाली खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्मान करें मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्बत भी जुटा सके सभी देश्वास्यों को आज की इस महान उपलब्दी के लिए बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत छुप कामराएं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साथ्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूँ बहुत बहुत धनवाद भारत माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता कीजे सबस्क्राइब कीजिए हमारे डाइनमाइट न्यू चैनल को और दबाईए इस बिल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले